किसान भाइयों नमस्कार। देख सकते हैं जी बहुत ही ज़बरदस्त गन्ना खड़ा हुआ है और थोड़ी सी किसान भाई से जानकारी लेंगे। भैया नमस्कार। भैया थोड़ा सा एक तो पहले तो मुझे ये बता दो ये बीज कौन सा मुझे शक सा हो रहा।
ये है ज़ीरो दो सौ अड़तीस।
ज़ीरो दो सौ अड़तीस।
हाँ।
ऐसा क्या लगा दिया जो इतना शानदार गन्ना हो गया? किसान भाइयों देखो जी मेड़ लग रही और तीसरी बंधाई है ना ये?
देखो जी, तीसरी बंधाई है।
ये तीसरी है जी फाइनल।
ना।
अभी और बंधवाओगे?
हाँ एक और जून लगेगा।
एक जूना कहाँ लगेगा? इसके ऊपर।
हाँ इसके ऊपर।
मतलब एक डेढ़ महीने के बाद में।
स्टूल स्टूल खड़े खड़े कर कर के तब लगेगा, शुद्ध होगा, मिड्डा हो जाएँगे शुद्ध हाँ।
मतलब जब एक डेढ़ महीने बाद में। मान लो नहीं,
सितंबर के एंड में या अक्टूबर के शुरू में।
अक्टूबर के शुरू में।
हाँ।
तो यो इतना ज़बरदस्त कैसे हो गया?
देखो, प्रबंधन के ऊपर बात है यार। एक तो हम पिछले सात सालों से पत्ते की मल्चिंग कर रहे हैं, हम कोई फूकते नहीं।
मतलब पत्ती जो है खेत में जोतो।
हाँ। चाहे बोर्ड हो या पेडी हो,
बहुत बढ़िया।
खेत में जोतते हैं रिज़ल्ट है।
इसका रिज़ल्ट है।
हमारा हर साल हाँ हम, हमारा हर साल एक खेत में कूड़े का हाथ पड़ा है बस।
रिज़ल्ट क्या है तो सामने ही दिखाई दे रहा। बस।
और जिसमें कूड़िया खाद पत्ती कट रही उसमें भी ऐसे करना है।
जी।
और जिसमें पत्ती कट रही उसमें भी ऐसा ही है।
उसमें भी ऐसे ही करना। अच्छा। बहुत बढ़िया। तो जैसे इसकी बुआई शुरुआत में आपने करी थी तो शुरुआत में मुझे ऐसा लग रहा जैसे ये थोड़ा चौड़ा सा मेड्ढा है तो अच्छा डबल लाइन है तो इस पर प्रकाश डाल लो, ये कैसे कैसे है?
हाँ। हाँ double line double line trench है ये। डबल लाइन। चौदह चौदह इंच का गैप है इसमें।
मतलब जो ट्रेंच के आपने खूड़ निकाल लेते उनमें पेंडे से पेंडे में चौदह इंच का गैप है तो इसकी बुआई कैसा करी, कब की बुआई थी इसकी?
हाँ वो चौदह इंच के चौदह इंच का गैप है। पिछले साल जो बुआई करी थी हमने, ये मानो
जी, मार्च या अप्रैल?
बीस मार्च से स्टार्टिंग थी हमारी बुआई।
बीस मार्च की थी तो मार्च के लास्ट की मान लो तो ये इस बार पेडी होगी ना?
हाँ। हाँ लास्ट तक है वो। ये पेटी है।
ठीक है। तो जैसे ये अड़तीस है, पिछले साल भी मैंने वीडियो बनाई थी, जब भी ऐसे ही खड़ा था ये, अब भी ऐसे ही खड़ा।
हम्म जब भी ऐसे। हाँ।
तो वो क्या है, पुड़िया जो आप इसमें लगा रहे, वो बताओ,
बहुत सामान पड़ा जी। अड़ंग, अड़ंगा बहुत पड़ा।
क्या क्या पड़ा? और बहुत लोग तो नू कह कि लागत घटा दो, चुटकी सी नू छिड़क दो, लगानी पड़ेगी लागत।
ना ना ना। चुटकी से कुछ नहीं होता। इसमें या, यारा का कैल्शियम नाइट्रेट भी है और आपका जिंक फेरस मैग्नीज सल्फ़र भी है
ठीक है ठीक है
और कैलबोर भी है
ठीक है
और आपका कॉम्प्लेक्स भी है
ठीक है।
और अब फिर पड़ेगा खाद इसमें।
अब क्या डाल लोगे?
जिंक फेरस मैग्नीज सल्फ़र।
अच्छा वो तो रिपीट करोगे करोगे।
हाँ।
और यूरिया डाई या एनपीके
ना अब एन पी का लगाऊँगे लगाऊँगे तो।
कब लगाओगे?
ये मानो अगले महीने अब लगा के।
मतलब अक्टूबर के लास्ट में मतलब सितंबर के लास्ट में।
सितंबर के लास्ट में अब लगा के।
अच्छा अगर अब ये सारी डोज लगा दोगे तो इसके बाद में फिर लगाओगे सितंबर के लास्ट में या अक्टूबर के शुरू में?
हाँ। फिर देखेंगे जब गन्ने के गन्ने के रूप में हाँ मांगेगा तो।
अगर गन्ना मांगेगा तो।
और अगर नहीं नहीं डालोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं।
तो भी दिक्कत नहीं।
तो इसका मुड्डा फाड़ोगे, पेड्डी रखोगे कितनी बरसी?
इसमें तिबड़ सी पेडी रखेंगे।
रखोगे तो फिर तो डालनी पड़ेगी डोज।
हाँ। दो खेतों में तिबड़ी छोड़नी है, एक इस वाले खेत में छोड़नी है, एक सबसे पल्ली तरफ़ खेत है।
सबसे लास्ट जो है उसमें, वो भी ठीक है।
हाँ साढ़े तीन बीघे उसमें छोड़नी है। हाँ।
तो जैसे बहुत भाई ये कह रहे हैं कि अड़तीस का जलवा ख़त्म हो गया, रेड रोट आ गया, और मैं देख रहा जी जैसा आपका पूरा ही बड़ा खेत है परे तक, काफ़ी बड़ा खेत है, फिर भी ज़बरदस्त खड़ा कैसे?
नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं। प्रबंधन के ऊपर बात है तो।
तो बीज पे काम कर रहे, दवाई बढ़िया लगा रहे, खाद बढ़िया लगा रहे, क्या कारण है?
बीज पे। दवाई बढ़िया लगा रहे टोटल ये मानो यारा और एरिज का सामान लगा रहे
यार, यारा और एरीज, और किसी का कुछ नहीं, और फिर भी बढ़िया हो रहा गन्ना।
हाँ। हाँ। बढ़िया होगा।
बहुत भाई कह रहे हैं कि मतलब अगर अच्छा उत्पादन लेना है तो यूरिया कम डाल लो, डाई कम डाल लो,
अरे ऐसा कुछ नहीं। ठोक के मारो, इस पर ध्यान दो।
स्प्रे का ध्यान दो।
हाँ।
बिल्कुल, जैसे अब समय चल रहा है, मान लो कल ये वीडियो अपलोड होगी और आज तारीख होगी उनतीस तीस,
आज इकतीस है।
आज इकतीस होगी ना, तो कल तक होगी, ये पहली तारीख तक अपलोड होगी।
हाँ। हाँ।
तो ये मान के चलो कि जो आदमी पहली तारीख में भी, सितंबर में भी डोज लगाने की सोच रहा है, उसकी कितनी तैयारी होगी।
हाँ।
सच्चाई है।
तैयारी पूरी है।
और बहुत भाई जो हैं, मुझे लगा जून में खाद जो डाल दिया था मिट्टी चढ़ाने से पहले पहले, उसी में ही गेर के मतलब अपने घर लौट रहे मज़े से।
लौट रहे
और मुझे ऐसा लग रहा थारे मुस्कुराहट को चेहरे को देख के तब ये डोज तो बता ही रहे हैं और कुछ और भी सोच रहे हैं मन में।
हाँ सोचेंगे तो देखो, गन्ना पैदा करना अगर सौ, एक सौ बीस से तीस का गन्ना काटना तो देखो खाना तो पड़ेगा।
हाँ जी, मतलब सोच <laughs> चेहरे की मुस्कुराहट तो कुछ और कुछ और कह रही है जी।
खाना तो पड़ेगा देखो। हाँ खाना पड़ेगा।
मतलब अगर उत्पादन बढ़ाना है तो डोज भी बढ़ानी पड़ेगी।
हाँ बढ़ानी पड़ेगी। ऐसा ना कि हल्दी मिर्च मसाले या नमक तंसदा घेर के टेस्ट आ जाएगा सब्ज़ी में, उसमें बहुत चीज़ घेरनी पड़ेंगी।
और जो जी
लौंग इलायची, काली मिर्च, चटपटा करने के लिए।
<coughs> चटपटा करने को जी भैया, अब मुझे थोड़ी सी बात चलो, ये तो हँसी मजाक की होगी। डोज भी आपने जो बेसल डोज बताई वो सब डाल रहे, कोई आप ही नहीं डाल रहे, मैं नहीं डाल रहा, वो सभी डाल रहे हैं।
हाँ हाँ सभी डाल रहे
अब मुझे ऐसा बताओ, कुछ ऐसी चीज़ जो मतलब और किसान भाई नहीं डाल रहे या नहीं कुछ चीज़ पे ध्यान दे रहे और वो इतना अच्छा उत्पादन नहीं ले पा रहे, या बहुत आदमी ज़्यादा डोज लगा रहे हैं वो फिर भी उत्पादन नहीं ले पा रहे, उसका मेन कारण क्या है?
देखो, सबसे बड़ा कारण क्या है, गन्ने का जमाव पिटना सबसे बड़ा कारण है,
पहली बात, ठीक है
पहली बात। गन्ने को जमाने के लिए सबसे ज़्यादा ग्लूकोज की आवश्यकता होती है।
जी।
अगर आप गन्ना बो रहे हो, जिस समय पे भी पंद्रह फरवरी से बो रहे हो या फ़र्स्ट मार्च से बो रहे हो या पंद्रह मार्च से बो रहे हो,
जी, ठीक है
जिस खेत में आपने बीज लेना है
जी। तो प्रबंधन तो करना उसका है।
उसका है, अगर गन्ना जमाना है उसमें आप चारों सल्फेट लगाओ।
हाँ जी, ठीक है। शुरू कटाई से पहले लगभग कितने दिन पहले?
कटाई से पहले जिस आ, ये मानो एक महीना पहले बोर्ड में गन, गन्ना भी बढ़ेगा आपका।
अच्छा, मतलब फरवरी के शुरू के हफ्ते में, अगर मार्च की बुआई कर रहे हो, ठीक है।
हाँ बुआई करनी।
गन्ना तो बढ़े ही बढ़ेगा आपका सारा।
जी।
पैदावार तो बढ़ेगी, मैं कह रहा हूँ गारंटी है, दस कुंटल बीघे का ज़रूर बढ़ेगा अगर उस टाइम पर आप लगा दो खाद एक महीना पहले।
और जी हाँ बिल्कुल।
हाँ। और गन्ना आपका हर हंड्रेड परसेंट एक का कांख जमेगी।
तो मतलब जो हम गन्ने में लगा रहे हैं वो हम गन्ने में तो लगा ही रहे हैं साथ में अपना जो अगली साल से भी अगली साल का बोर्ड और पेडी हम तैयार कर रहे हैं उसकी जड़ और बना रहे हैं है ना?
हाँ। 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 उसके जो जड़ जड़ बनाऊँगे हम। नीचे का गन्ना हम बुआते नहीं, एक मीटर गन्ना हम निकलवा देंगे।
मतलब जहाँ ये पहला जूना लग गया तो यहाँ यहाँ से आप कटवा दोगे।
हाँ। पहला जून लग गए, हम तक का गन्ना निकलवा देंगे। हाँ इसे मिल में पहुँचा देंगे हम।
ये मील में जाएगा।
हाँ ऊपर का गन्ना बोएँगे बस हाँ सीधा मिल में ये।
इसका कोई लालच ही नहीं। ये सीधा मील में। तो थोड़ी सी कबात पड़ेगी ज़्यादा
हाँ कोई नहीं।
माल बनाने।
हाँ।
तो उसमें अपना जो ऊपर का गन्ना निकलेगा वो बिल्कुल साफ़ निकलेगा।
ऊपर का गन्ना बारीक बारीक साफ़ निकलेगा, बारीक भी रहेगा ऊपर में, गन्ने वज़न वज़न भी कम रहेगा, ग्लूकोज की मात्रा बढ़ेगी, हंड्रेड परसेंट जमेगा ये,
जी। बहुत बढ़िया।
अगर एक महीना पहले इस काम को करोगे आप।
तो इससे अपनी, भैया जैसे कुछ भाई ये बता दें कि बीज को ट्रीट करके बोना चाहिए, आपके हिसाब से ट्रीट कैसे करेंगे? क्योंकि उस समय जब हम गन्ने की बुआई करते हैं, जैसे हमने खुद भी किसान हैं हम पहले तो हमने जैसे बुआई करके देखी तो उस टाइम वो इतना काम हो नहीं पाता जितना हम दूसरे को बता रहे और सोच रहे।
हाँ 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 ना
जो सोचा जा वो नहीं होता उस टाइम। उस टाइम कंडीशन कुछ और हो जा।
हाँ।
तो ऐसा क्या है, ऐसा क्या डाल रहे हैं या किस तरीके से करें जो बीज ट्रीट भी हो जा हर हमारा और हमारा गन्ना जमाव भी अच्छा दे।
शोधन तो मिट्टी से ही हो जाएगा। आपकी बायर के सेंटा लगाओ, सौ से डेढ़ सौ ग्राम एकड़ की बायर के सेंटा फिप्रोमिल।
क्या मतलब? बायर की लीसेंटा।
हाँ बढ़िया दवाई है बुआई के लिए, बढ़िया कम पेंटे पे नहीं, रेत में यूरिया मिलाओ, काहे की ज़रूरत ना, जमाओ हंड्रेड परसेंट आओगा उससे भी और और लंबे समय तक रिज़ल्ट है बायर के सेंटा के।
अच्छा ठीक है। तो वो पेंडे पे स्प्रे करें। अच्छा मिला दी। ठीक है। अच्छा कुछ भाई तो मतलब बताना कि स्प्रे करें, स्प्रे के ज़्यादा रिजल्ट
हाँ स्प्रे भी अच्छे, स्प्रे इतना बढ़िया नहीं है, या तो फिर डिप करके वो आप पंद्रह मिनट।
मतलब उसे मतलब डुबा में।
हाँ ठुंट होने चाहिए। जब आप ऊपर ऊपर से कच्छी पे स्प्रे कर रहे हो उसका फ़ायदा क्या है?
वो तो बंद हो गया।
वो तो कच्छी पे ऊपर खोखले पा होगा उसका, तो एब्जॉर्ब कहाँ से हुई दवाई वो?
हाँ। जी जी जी।
उससे तो हम यूरिया में रेत में मिला के ऐसा करके और यूरिया मिला के कोट करके डाल दोगे, पानी से ही वो अंदर घुस जाएगा।
जी।
जो हमारे कटे हुए रेसे हैं, जो हमारा गन्ना है, उसी में अंदर से घुस जाएगा वो।
जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल।
वो वो अच्छा है इससे तो।
बिल्कुल।
स्प्रे करने से क्यों धे तुड़वाओ, टंकी को टंगे फिरो,
बिल्कुल। और इससे तो तुम्हारे कहना वो ट्रीट भी अच्छा हो जाएगा।
वो ट्रीट अच्छा होगा, ज़मीन भी ट्रीट होगी आपकी और गन्ना भी ट्रीटमेंट होगा आपका।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। बहुत बढ़िया जी। तो अब जैसे ये अपने पास में जो है ज़ीरो दो सौ अड़तीस की पेड्डी है, अगले साल लास्ट पेड्डी हो जाएगी, तिबर सी कर लोगे।
हाँ चुबर से रखेंगे
तो इसके बाद में और वैरायटी चेंज करोगे अभी या अभी एक दो साल अड़तीस को और चलाओगे?
और, और चुबर से भी रखेंगे।
अगर सही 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 अगर चलेगी तो।
अगर चलेगी तो रखोगे। एक बात और रहेगी थी, जैसे किसान भाइयों का एक सवाल और था, जैसे आपने इसमें बुआई करी डबल खूड़ की, डबल खूड़ की कर दी, अब आप परली तरफ़ मैंने देखा परला आपका पैंतीस का खेत खड़ा, उसमें आपने सिंगल लाइन बोया।
हाँ। हाँ हाँ।
क्या ऐसा कारण है जो सिंगल लाइन बोया और क्या कारण है डबल लाइन में आप बता रहे हो कि ज़्यादा उत्पादन है?
उसमें टिल्लिंग ज़्यादा है। अगर हम से डबल लाइन बो देंगे तो गन्ना उसका हो जाएगा बारीक।
अच्छा मतलब बीज बीज का फ़र्क है।
बीज बीज का फ़र्क है। उसमें टिल्लिंग बहुत ज़्यादा है।
अगर उस बीज को हम डबल लाइन में कर देंगे तो वो बेकार हो जाएगा, फूस हो जाएगा।
हाँ फूस हो जाएगा उसका। हाँ फूस फूस हो जाएगा।
ये बात, ये किसान भाइयों, ये बहुत जो है गौर करने की बात है। भैया ने बहुत ही ज़्यादा बात बताई है कि बीज बीज का फ़र्क हुआ है।
बीज बीज का फ़र्क।
बहुत बढ़िया। किसान भाइयों, बहुत ही अच्छा गन्ना हो रहा, बहुत ही अच्छी बात भैया ने बताई। डोज भी धीरे धीरे मैंने घुमा घुमा के भैया से सारी निकलवाई ली। बहुत ही अच्छी जानकारी दी भैया ने। भैया का बहुत बहुत धन्यवाद, इतना कीमती समय हमें दिया। भैया जी नमस्कार। किसान भाइयों को आपने इतनी अच्छी अच्छी जानकारी दी और मैं अपने चैनल की तरफ़ से बहुत बहुत आपको बधाई देता हूँ कि आपने इतना अच्छा गन्ना पैदा कर रखा है। किसान भाइयों, अगर किसी को इस बात में भी कुछ झुट्टा लगे या कुछ भी, तो गांव बाफर है जी, जन्नी ब्लॉक में पड़ता है। ये किठोली के बिल्कुल सामने है। बाफर तो फेमस गांव है, वहाँ पे आप आके भैया की व्यवस्था भी देख सकते हैं। गन्ना खड़ा जी ज़बरदस्त। और अभी ये कम से कम एक बार और बंधेगा। पिछली बार जब मैं आया था ये काफ़ी छोटा था, अब बहुत अच्छा हो रहा। और भैया ने बताया कि जो पत्ती है ना नीचे की, जिसे आप ऐसे ही जला दो, एक सेकंड चुटकी लगाइए जला दी, ये पत्ती की जुताई करते हैं। और जो हम पत्ती की जुताई वाला फॉर्मूला है वो भी हमने भैया से ही लिया था। आपने देखा होगा तीन चार साल से हम भैया खेतों की सबकी पत्ती की जुताई करते हैं और गन्ने की फसल जो है आपके सामने खड़ी हुई। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। और भैया थोड़ा सा और कुछ कहना चाह रहे हैं। जी भैया।
देखो किसान भाइयों, यह पत्ती जो है हमारी, ये देखो कितना केंचुए ने मिट्टी निकाल रखी है।
जी। हाँ जी, हाँ जी। जी। हाँ जी, हाँ जी।
और ये गलने का सबसे बड़ा कारण है यहाँ पे ये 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 मानो ये निखालिस नाइट्रोजन, पोटास और डाई।
ये तो नीचे की ख़त्म ही होगी बिल्कुल। मतलब जो अपना डोज डाल ली वो तो यहीं मिल गई, यहीं।
हाँ ये ये जैसी पानी लगाओगे हम, ये पत्ती गलेगी, यो जड़े से एब्जॉर्ब करेंगी एकदम, गन्ना ऊपर एकदम पिकअप पकड़ेगा।
हाँ जी, हाँ जी। ठीक है एकदम। और गन, गन्ना ऊपर फिर पिकअप।
और ये अगर ज़मीन में कार्बन की मात्रा ये बनाती है, ये पत्ती है असली स्रोत ज़मीन को उपजाऊ बनाने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल जी। पत्ती खरपतवार यही बढ़ा रही है बस।
हाँ पत्ती खरपतवार असली कार्बन ये है।
तो भैया आप कोई खरपतवार की स्प्रे वगैरह भी नहीं करवाते?
नहीं, कोई नहीं करते, कुछ नहीं, ना बोर्ड में ना पेडी में।
कुछ ही नहीं, बिल्कुल भी। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया।
अब इसे नलवाएंगे हम।
किसान भाइयों देखो भैया, आप जैसे ही भैया के पास में नौकर आ जाएंगे, भैया इसकी फिर नलाई करवा देंगे। ये देखो जी, सारे में घास खड़ी हुई है और फसल भी ज़बरदस्त खड़ी हुई है। दोबारा से कहूँगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो किसान भाइयों शेयर ज़रूर करें। नमस्कार।